Friends, welcome to my channel. आज की हमारी healthy weight loss recipe episode two में हम बनाने जा रहे हैं डिनर, जो कि हमने बनाया है Dry Green Peas की करी Olive oil में, और साथ में मैंने Missi Roti बनाई है और सैलड के साथ सर्व किया है। इसे बनाना बिल्कुल ही आसान है फ्रेंड्स और खाने में यमी है, साथ ही वेट लूज़ में भी हेल्प मिलती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Welcome to my channel. तो ये देखिए, मैंने ये एक कप ग्रीन पीस को जो ड्राई होते हैं उनको मैंने सुबह को ही भिगो कर रख दिया था गर्म पानी में, और उसके बाद एक मिक्सिंग जार ले लेंगे और उसमें मैंने दो टमाटर ले लिए हैं फ्रेंड्स, और दो टमाटर और दो हरी मिर्च को हमें ग्राइंड करके पेस्ट बना लेना है करी के लिए। ये देखिए, तो फ्रेंड्स मैं आजकल Olive oil वाली वेट लॉस की रेसिपीज़ डाल रही हूँ डेली। अगर आप भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको डेली ऐसी वीडियोस देखने को मिलेंगी जिससे कि आपको वेट लूज़ करने में काफ़ी हेल्प मिलेगी और हेल्दी रेसिपीज़ हैं और सबके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो ये देखिए, मैंने इसमें वन टीस्पून के करीब Olive oil ले लिया है। उसमें डाल दिया है गर्म होने के बाद हाफ़ टी स्पून जीरा, एक मैंने Bay leaf डाला है, छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, अब पिंच ऑफ hing डाल दिया है। अब हम डाल लेते हैं मसाले, हाफ़ टी स्पून ईच मैंने सारे मसाले डाल दिए हैं। Garam masala एक चौथाई टीस्पून मैंने डाला है। और अब हम जो हमने पेस्ट बनाया है उसे डाल देंगे और इसको मिक्स करने के बाद ढक करके हमें मीडियम फ्लेम पर इसको पका लेना है। बीच में एक दो बार चला देंगे फ्रेंड्स, जिससे कि हमारा जो मसाला है, करी की ग्रेवी है, अच्छे से पक जाएगी। ये देखिए, बीच में मैंने एक बार चला दिया है और मैंने इसमें थोड़ा सा डाल दिया है कसूरी मेथी का पीस करके, उससे क्या है टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं मसाला भुन चुका है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, मैं जो ये आज सब्ज़ी बना रही हूँ, ये आप अगर कढ़ाई में बनाएंगे तो आप चाट की तरह इसे खा सकते हैं। अगर आप साथ में चपाती भी नहीं खाएंगे तो भी चलेगा। अगर आपको एकदम सॉफ्ट वाली करी खानी है तो आपको बेटर रहेगा कि आप इसे प्रेशर कुकर में बनाएं। छः से सात सीटी आने तक इनको बनाना पड़ेगा। तो ये देखिए, कढ़ाई में मैंने पानी डाल दिया है और इसमें थोड़ा पानी एक्स्ट्रा लगेगा क्योंकि हमें ग्रीन पीस को पका लेना है, तो उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, दस से बारह मिनट। और मैंने डाल दिया है वन टीस्पून के करीब नमक। अब हम इसको ढक कर रख देंगे और जब तक हमारी सब्ज़ी बन रही है हम आटा गूँथ लेंगे फ्रेंड्स। तो Missi Roti मैं बनाने जा रही हूँ जो कि हेल्दी रहेगी। अगर आप किसी और टाइप की रोटी खाना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे ऑलरेडी डली हुई हैं बाजरे की, रागी की तो अगर आप चाहें तो ये वाली रेसिपी भी ट्राई कर सकते हैं, इससे भी वेट लूज़ होने में हेल्प मिलेगी। एक या फिर बहुत ज़्यादा भूख है तो दो पतली चपाती आप खा सकते हैं। अब पिंच ऑफ सारे मसाले मैंने डाल दिए हैं। अब हम मीडियम कंसिस्टेंसी का आटा गूँथ लेंगे। तो अगर हम Olive oil की बात करें फ्रेंड्स, तो क्या आप जानते हैं Olive oil थ्री टाइप्स के होते हैं। एक होता है एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल, जिससे कि हम सैलड वगैरह की उसको ठंडे ही यूज़ कर सकते हैं, ड्रेसिंग कर सकते हैं, सॉसेस को मैरिनेट कर सकते हैं। एक होता है फिर सेकंड वाला होता है प्योर Olive oil, जिससे कि हम करीज़ वगैरह बनाने में यूज़ कर सकते हैं और शैलो फ्राइंग भी हो सकती है। फिर आता है एक्स्ट्रा लाइट Olive oil, जिससे कि हम डीप फ्राई कर सकते हैं, यानी कि अगर आप पूड़ी समोसा बनाना चाहें तो बना सकते हैं। मैंने करी के लिए प्योर Olive oil यूज़ किया है। ये फिगारो का स्पेनिश वाला है और इस ईज़िली किसी भी ऑनलाइन स्टोर पे आपको ग्रोसरी स्टोर पे ईज़िली अवेलेबल हो जाएगा। तो ये देखिए आटा हमारा ऑलमोस्ट गुथ चुका है। आटे को हम 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे और सब्ज़ी चेक कर लेते हैं। 10 से 12 मिनट हो गए हैं। तो ये देख सकते हैं मटर गल चुकी है। तो अगर आप इसको चाट के रूप में खाना चाहते हैं तो पूरे पानी को, ग्रेवी को ड्राई करके इसमें फिर प्याज, टमाटर, हरा धनिया, नींबू डाल करके खा सकते हैं। तो इस सब्ज़ी से आपको बहुत सारे प्रोटीन और फाइबर मिलेंगे, जो कि आपको वेट लूज़ करने में हेल्प करेंगे और साथ ही साथ बहुत ही हेल्दी भी रहता है। तो हमने धनिया पत्ती से गार्निशिंग कर दी है और हमारी जो सब्ज़ी है, करी है हरे मटर वाली, सूखे हरे मटर की एकदम रेडी है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं Olive oil और कम मसाले डालने के बाद भी कितनी एकदम रिच ग्रेवी इसकी लग रही है। आप ये रेसिपी घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपने जब ये रेसिपी बनाई तो कैसी सब्ज़ी बन के तैयार हुई। तो मैंने साइड में एक तवे को गर्म होने के लिए रख दिया है और छोटी सी मैंने लोई ले ली है। सूखे आटे की सहायता से हम चपाती को बेल लेंगे। तो साथ में मैंने कट कर ली है फ्रेंड्स एक खीरा और प्याज। आप जो भी अपनी पसंद की सैलड है उसे कट करके खा सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए चपाती बेल करके तैयार है और अब हम इसे तवे पर डालेंगे। दो चपाती मैं बनाने जा रही हूँ, प्लेटिंग कर लेंगे उसके बाद। तो ये देखिए तो फ्रेंड्स, अगर आप भी weight Loss Recipes देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ये वीडियो पसंद आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिएगा। जो लोग वेट लॉस की रेसिपीज़ देखना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगी, क्योंकि कई लोग के मिथ होता है कि वेट लूज़ करने के लिए हमें भूखे रहने की ज़रूरत होती है, लेकिन अगर आप हेल्दी फाइबर प्रोटीन वाला फूड खाते हैं फ्रेंड्स तो उससे आपको वेट लूज़ करने में आसानी रहती है और वेट जल्दी से लूज़ होता है। तो ये देखिए हमारी एक चपाती रेडी हो चुकी है। इसी तरीके से हम दूसरी भी चपाती बना लेंगे। तब तक मैं सब्ज़ी को प्लेट में डाल लेती हूँ। तो ये देखिए सब्ज़ी इसमें डाल लेते हैं प्लेट में। तो ये रेसिपी जो है, ये जो खाना है, ये आप या तो लंच में या फिर डिनर में किसी भी टाइम खा सकते हैं। ये देखिए कितनी टेस्टी लग रही है, एकदम भी लग नहीं रही है कि ये हमने एकदम कम मसाले और Olive oil में बनाई है। तो ये देखिए मैंने दूसरी चपाती को भी सेक लिया है। तो हमारा कोलेस्ट्रॉल फ्री फूड है ये वाला, तो ऑफ कोर्स हम इसमें चपाती में घी या बटर का यूज़ नहीं करने वाले हैं फ्रेंड्स। ऐसे ही हम सर्व करेंगे सैलड के साथ गर्मा गर्म। तो आप भी ये रेसिपी घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी। थोड़ी सी मैंने और गार्निशिंग कर दी है हरी पत्ती से धनिए की। तो फ्रेंड्स अपना ख्याल रखिएगा, एक और नई रेसिपी के साथ जल्दी ही मिलते हैं। Take care friends, bye bye, see you soon.